Java सीखने के लिए हमारे Channel Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Java type casting के बारे में। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि type casting क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है और हम उनका एग्जाम्पल प्रोग्राम भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो अभी मैं type casting का डेफिनेशन यहाँ पे लिख रहा हूँ, उसके बाद हम आपको टाइप भी बताएंगे। तो डेफिनेशन बड़ा ही सिंपल है, converting one data type, converting one data type to another data type is called typecasting. तो अगर आपसे कोई पूछ दे कि type casting क्या होता है तो आपको सिंपली आंसर करना है type casting is nothing but convert one data type value to another data type value. ठीक है, इसी को हम type casting कहते हैं। अब हम देख लेते हैं कि type casting कितने टाइप का होता है, Java में कितने कैटेगरी में इसे डिवाइड करा गया है। तो यहाँ पे टाइप में हमारा दो टाइप में बांटा गया है type casting को। फर्स्ट होता है हमारा इम्प्लिसिट और सेकंड वन इज एक्सप्लिसिट। तो यहाँ पे इम्प्लिसिट का मीनिंग आपको बता दूं कि इम्प्लिसिट जो type casting है उसमें जो काम होता है वो कंपाइलर अपने से कर लेता है, आपको कुछ नहीं करना होता वैल्यू को कन्वर्ट करने के लिए। और explicit type casting में जो भी वैल्यू को आप कन्वर्ट करना चाहते हैं ये आपको करना होगा। अभी मैं आपको implicit type casting के बारे में बताऊंगा कि ये क्या होता है और इसके एक छोटा सा एग्जाम्पल प्रोग्राम भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो सबसे पहले implicit type casting का डेफिनेशन मैं दे दे रहा हूँ। यहाँ पे सिंपल सा डेफिनेशन है, it is automatically, automatically performed by the compiler, performed by the compiler. तो इस लाइन का मतलब ये हुआ कि अगर आप implicit type casting करते हैं, मतलब छोटे डेटा टाइप की वैल्यू को बड़े डेटा टाइप में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो उस केस में क्या होगा, कंपाइलर अपने आप छोटे वैल्यू को बड़े डेटा टाइप में कन्वर्ट कर देगा, वहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। तो इसी को implicit type casting कहते हैं। अब मैं आपको यहाँ पे डायग्राम के थ्रू समझा रहा हूँ कि ये काम कैसे करता है implicit type casting. तो यहाँ पे मैं एक बकेट बना रहा हूँ, इसका कैपेसिटी आप कंसिडर करिए 5 लीटर है, और यहाँ पे एक और बकेट है, इसका कैपेसिटी आप कंसीडर करिए टू लीटर है। तो अगर इस दो लीटर वाले कैपेसिटी वाले बकेट में कंसिडर करिए वाटर है, तो इसके वाटर को अगर आपको इस बड़े वाले बकेट में रखना हो तो आप बड़ी ही आसानी से रख देंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि इसका कैपेसिटी फाइव लीटर है और इसका रिक्वायरमेंट टू लीटर का है, तो ये काम हो जाएगा। तो ठीक इसी तरह कंपाइलर भी क्या करता है, बड़े छोटे डेटा टाइप के वैल्यू को बड़े डेटा टाइप में बड़ी ही आसानी से कन्वर्ट कर देता है। तो अगर मैं यहाँ पे इसको कर दूँ इंट और इसको कर दूँ डबल, तो अब अगर कंपाइलर को इंट को डबल में कन्वर्ट करना हो तो वो बड़ी ही आसानी से कर देगा, क्योंकि इंट छोटा है और डबल बड़ा है, तो इसके छोटे वैल्यू को बड़े वाले में स्टोर किया जा सकता है। अब हम इम्प्लिसिट type casting का एक छोटा सा प्रोग्राम आपको बना के समझा रहे हैं, उसके बाद हम explicit type casting डिस्कस करेंगे।
प्रोग्राम बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे एक क्लास बना लेते हैं ए नेम का, ठीक है। ये हमारा क्लास बन चुका है। इस क्लास के अंदर मैं मेन मेथड बना रहा हूँ, तो उसके लिए हमें लिखना होगा पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, ठीक है। और इस मेन मेथड से हमें एक आर्ग्यूमेंट पास करना होगा स्ट्रिंग टाइप का। तो ये जो अभी मैं प्रोग्राम बना रहा हूँ ये हमारा इम्प्लिसिट type casting का है, आप यहाँ पे कमेंट सेक्शन में देख सकते हैं। तो यहाँ पे अब मेन मेथड की बॉडी होगी। इनसाइड दिस बॉडी हम क्या करेंगे कि इंटीजर टाइप का एक वेरिएबल ले लेता हूँ मैं, इसमें वैल्यू सेट कर दे रहा हूँ टेन, ठीक है। ये हमारा इंटीजर टाइप का ए वेरिएबल है। इंट का साइज होता है फोर बाइट्स, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ ताकि आपको समझाने में मुझे दिक्कत ना हो, ठीक है। अब मुझे इस इंट को यानी इस ए को कन्वर्ट करना है डबल में, तो उसके लिए मुझे एक डबल टाइप का डेटा टाइप यहाँ पे लेना होगा। ये मैंने डबल टाइप का एक वेरिएबल ले लिया बी। अब इस डबल का साइज होता है एट बाइट्स, ये आपको याद रखनी है। तो मैंने आपको बकेट वाले एग्जांपल में बताया था कि फोर बाइट्स का जो साइज का इंट डेटा टाइप है, अगर आपको इसको एट बाइट्स में कन्वर्ट करना होगा तो आप बड़ी ही आसानी से कर लेंगे, जैसा कि हमने एग्जाम्पल में वाटर को दिखाया कि छोटे बकेट के पानी को बड़े बकेट में रखा जा सकता है। तो इसे कन्वर्ट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे क्या करना है, आपको एक सिंबल यूज़ करना होगा। सबसे पहले डबल वेरिएबल लिखिए, इक्वल कीजिए और इंटीजर वेरिएबल का नेम दे दीजिए, यानी ए का नेम। तो यहाँ पे कंपाइलर क्या करेगा, इस ए को अपने आप इस बी में कन्वर्ट कर देगा, यानी डबल में कन्वर्ट कर देगा। जब हम आउटपुट देखेंगे तो आपको डबल में इस टेन को प्रिंट में मिलेगा, देखिएगा आप। तो अब हम इसे क्या कर दे रहे हैं, प्रिंट करा दे रहे हैं आउटपुट स्क्रीन में। तो उसके लिए system dot out dot print हम यूज़ करें और यहाँ पे प्रिंट कर दे रहे हैं हम बी को, क्योंकि ए का वैल्यू हमने कन्वर्ट करने के बाद डबल वेरिएबल बी में स्टोर करा दिया है। तो यहाँ पे बी को प्रिंट करेंगे तो हमें type casting, implicit type casting का रिजल्ट मिल जाएगा। प्रोग्राम को मैं कर रहा हूँ सेव।
सेव हो चुका है हमारा प्रोग्राम। अब हम चलते हैं यहाँ पे। तो अभी आप देखिए हमारा प्रोग्राम यहाँ पे डेस्कटॉप लोकेशन पे सेव हुआ। सबसे पहले हमें डेस्कटॉप में जाना होगा यहाँ पे, तो मैं कमांड दे रहा हूँ चेंज डायरेक्टरी डेस्कटॉप। अभी हम डेस्कटॉप में आ गए हैं। आप प्रोग्राम भी देखते रहिए एक साइड में। अब हम क्या कर रहे हैं, इसको सबसे पहले कंपाइल कर रहे हैं Java C A dot Java. तो यहाँ पे हमारा जो जावा कंपाइलर है वो क्या करेगा, इम्प्लिसिट type casting जो होता है उसको वो अपने से कन्वर्ट कर देगा। इस इंट को बाइट में ये हमारा जावा सी करेगा। कम, कंपाइल हो चुका है प्रोग्राम। अब कर रहे हैं इसको हम रन। तभी देखिए रिजल्ट क्या प्रिंट हुआ है, 10.0। इसका मतलब हमारा जो ये वैल्यू 10 था ए का, ये डबल में कन्वर्ट हो चुका है, तभी तो हमें रिजल्ट में देखिए यहाँ पे 0.0 रिसीव हुआ है। तो ये हो गया इम्प्लिसिट type casting का सिंपल सा प्रोग्राम। अब हम type casting का सेकंड पार्ट डिस्कस कर रहे हैं, explicit type casting.
Explicit type casting, तो ये जो एक्सप्लिसिट type casting होता है ये जस्ट अपोजिट होता है इम्प्लिसिट type casting के। तो यहाँ पे डेफिनेशन लिख रहा हूँ मैं, by default the compiler doesn't allow, doesn't allow the explicit type casting, explicit type casting. तो एक्सप्लिसिट type casting जो होता है उसको कंपाइलर अपने से अलाउ नहीं करता, मतलब इसमें जो भी करना होगा वो आपको करना होगा। इसमें हम क्या करते हैं, बड़े डेटा टाइप की वैल्यू को छोटे डेटा टाइप में कन्वर्ट करते हैं। तो इसका भी मैं डायग्राम बना के आपको समझा रहा हूँ ताकि आपको बेटर समझ में आ जाए।
यहाँ पे मैं एक बकेट बना रहा हूँ और इस बकेट का कैपेसिटी है 5 लीटर, और यहाँ पे हमारा एक स्मॉल बकेट है और इसका कैपेसिटी है 2 लीटर। तो अगर आप इस 5 लीटर वाले बकेट को, जिसमें 5 लीटर कैपेसिटी है, तो इसमें 5 लीटर कंसिडर करिए पानी रखा हुआ है, तो आप अगर इस 5 लीटर पानी को 2 लीटर वाले कंटेनर में रखेंगे तो आप नहीं रख पाएंगे, बाकी का जो पानी 3 लीटर बचता है वो बाहर चला जाएगा। तो उस केस में क्या करना होगा, आपको इसकी कैपेसिटी को 5 लीटर वाले को सबसे पहले 2 लीटर में कन्वर्ट करना होगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, ब्रैकेट के अंदर एक ब्रैकेट रखना होगा। पहले आप इसको इसमें कन्वर्ट करिए, 2 लीटर का कैपेसिटी आप इसका कर दिए। अब ये क्या करेगा, ये 2 लीटर पानी को इसमें जाके स्टोर करेगा। तो इस तरह से हमारा एक्सप्लिसिट type casting काम करता है। तो इसका एक सिंटैक्स होता है, उस सिंटैक्स को भी मैं लिख रहा हूँ।
यहाँ पे मैं एक डबल टाइप का अगर वेरिएबल बना लूँ, double x equals to ten point five, तो डबल का साइज होता है, आपको याद रखना है 8 बाइट्स, ठीक है। ये हमारा हो गया। अब मुझे इस डबल वाले वेरिएबल एक्स को इंट में कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए मुझे इंट यहाँ पे लिखना होगा और इंट का भी एक वेरिएबल होगा तो मैं वाई ले लेता हूँ।
अब मुझे किसको कन्वर्ट करना है, एक्स को कन्वर्ट करना है। सबसे पहले मैं एक्स को लिखूंगा, किस में कन्वर्ट करना है, इंट में करना है। तो मुझे यहाँ पे ब्रैकेट में इंट लिखना होगा जिसमें आपको कन्वर्ट करना है, ये आपको एक्सप्लिसिटली यहाँ पे लिखना होगा, इम्प्लिसिट में नहीं लिखना पड़ेगा। और इसे इक्वल से असाइन कर दीजिए। तो अभी हमारा एक्स वेरिएबल इंट में कन्वर्ट हो चुका है और ये वाई में जाके अब असाइन हो जाएगा। लेकिन इसमें आपको एक बात ये याद रखनी है कि जब भी एक्सप्लिसिट type casting आप करते हैं तो मे बी अ चांस कि आपका जो डेटा है वो लॉस हो जाए। ड्राइंग में ही आप देख लीजिए, अगर मैं फाइव लीटर वाटर को टू लीटर वाले बकेट में रखने चला जाऊं तो मे बी अ चांस हमारा थ्री लीटर वाटर लॉस्ट हो जाए अगर हम बीच में कन्वर्ट ना करें तो। तो ये होता है हमारा एक्सप्लिसिट type casting. अब हम इसका प्रोग्राम बनाते हैं।
अभी मैं आपको explicit type casting का एग्जांपल यहाँ पे दिखाऊंगा। आप देख सकते हैं ऊपर में कमेंट सेक्शन में explicit type casting, ठीक है। तो मैंने आपसे बताया था कि जो explicit type casting होता है वो जस्ट अपोजिट होता है implicit type casting का। इम्प्लिसिट में सारा काम कंपाइलर अपने से कर देता है, जो भी कन्वर्टिंग का प्रोसेस होता है, लेकिन एक्सप्लिसिट में आपको खुद से करना होगा। तो इस प्रोग्राम में मुझे करना होगा थोड़ा सा चेंजेस। तो यहाँ पे मैंने डबल डेटा टाइप बना दिया, ए का मैंने डबल टाइप कर दिया, इसमें मैं डबल वैल्यू असाइन कर दे रहा हूँ टेन पॉइंट फाइव और इसका साइज हो गया एट बाइट्स। अब मुझे इस डबल को इंट में कन्वर्ट करना है। सबसे पहले मैं इस बी को क्या कर दे रहा हूँ, इंट बना दे रहा हूँ, ठीक है। तो इम्प्लिसिट में इतना करने से हमारा काम हो जा रहा था, लेकिन एक्सप्लिसिट में क्या करना होगा, आपको यहाँ पे एक्सप्लिसिटली यहाँ से जिस भी टाइप में कन्वर्ट करना चाहते हैं उसे मेंशन करना होगा। इसका साइज मैं यहाँ पे दे दे रहा हूँ फोर बाइट्स। तो अभी देखिए एट बाइट्स की वैल्यू को अगर आप फोर बाइट्स में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा कि भैया मुझे इस डबल को इंट में कन्वर्ट करना है, तब जाके कंपाइलर क्या करेगा, आपके डबल को इंट में कन्वर्ट करके देगा। तो प्रोग्राम को मैं सेव कर रहा हूँ अब और आपको आउटपुट दिखा रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले इसे कर देते हैं कंपाइल और रन। तो देखिए अभी यहाँ पे हमें टेन प्रिंट में मिला है, यानी इंटीजर वैल्यू। हमारा टेन पॉइंट फाइव जो डबल वैल्यू था वो सक्सेसफुली इंट में कन्वर्ट हो चुका है। तो ये था हमारा type casting का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए, अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो SUBSCRIBE कर दीजिए।